ओम शांति।
आत्मा शरीर द्वारा पाठ बजाती है, भिन्न भिन्न नाम रूप देश काल से आत्मा एक शरीर छोड़ती है तो सारा परिवार ही बदल जाता है। आपको बताया था ना कैसे एक शरीर छूटते दूसरे शरीर में जाते पूरे किरदार बदल जाते हैं। थी तो वो आत्मा ही ना, जब वो उस परिवार में होती है तो उन्हीं संबंधों के बीच में है, और जैसे ही वो शरीर बदली करती है तो जिस परिवार में जन्म लेती है वही परिवार उसका हो जाता है। तो सारा परिवार बदल गया ना, सारा परिवार ही बदल जाता है। कोई एडॉप्ट करते हैं तो परिवार ही बदल जाता है। अब मान लो किसी ने गरीब के घर में जन्म ले लिया, लेकिन एडॉप्ट उसको साहूकार ने कर लिया, तब भी सारा परिवार ही बदल जाता है। कितनी wonderful बातें हैं। Baba हर बात को यथार्थ समझा देते हैं कि तुम मेरी संतान कैसे, ये तुम्हारी माता कैसे, मैं तुम्हारा पिता कैसे, कैसे मैं आके तुमको समझाता हूँ, कैसे तुम्हारी एडॉप्शन होती है, कैसे दुनिया में भी एडॉप्शन का रूल है, कैसे वहां पे भी। अब गरीब का बच्चा साहूकार लेगा, साहूकार का बच्चा गरीब तो नहीं लेगा, गरीब का बच्चा साहूकार के पास जाएगा तो एडॉप्शन जो होगी वो उच्च दर्जे की हो जाती है ना, तो लेवल तो बड़ा हो जाता है। अब हम शूद्र घराने से ब्राह्मण घराने में आए, माना उस शिव पिता ने हमें अपनी गोद में बिठाया, माता के माध्यम से हमें हमारा परिचय दिया, हमारा बदली हुआ सब कुछ, घराना बदल गया, परिवार सारा बदल गया। तो भिन्न भिन्न नाम रूप देश काल से आत्मा एक शरीर छोड़ती है तो सारा परिवार ही बदल जाता है। मान लो किसी ने भारत में शरीर लेकर उसमें पाठ बजाकर फिर शरीर छोड़ा और जाके लंदन में जन्म लिया, अब जो भी उसके परिवार के होंगे लंदन में भी होंगे, और हाँ कुछ भारत में भी होंगे, लेकिन वो तो रहेगी तो आत्मा लंदन की ही ना, क्योंकि उसने तो जन्म ही वहां ले लिया। अब पहले वो भारत में थी, अब वो लंदन में है। आत्माएं ऐसे पार्ट बदली करती है। ठीक। अब कोई गरीब होगा, भारत में होगा और उसको अडॉप्ट लंदन वाली किसी फैमिली ने कर लिया तो वो चली गई, तो बदल गया ना उसका सारा परिवार। ये सारी चीजें Baba समझाते हैं। कोई अडॉप्ट करते हैं तो परिवार ही बदल जाता है। माता पिता जिससे जन्म लिया उनको भी जानते हैं, मालूम रहता है कि हाँ भाई इन्होंने हमें जन्म दिया है। फिर जो अडॉप्ट करते हैं उनके घर का बन जाते हैं, फिर जिसने अडॉप्ट कर लिया उसके घर का हो जाते हैं वो। ओके।
ओम शांति।